एवरीवन, यहाँ पर आज गोल्ड परी आपको कुछ कहना चाहती है, आप सुन सकते हैं और उससे आप लाभ उठा सकते हैं गाइस। कुछ ऐसे परियाँ होती हैं जो वाकई रियल लाइफ में होती हैं और वो आपका हमेशा भला और सक्सेस चाहती हैं। अगर आप दिल से कभी भी अपने आसपास कोई भी प्रॉब्लम है तो आप एंजल को बुला सकते हैं, परियों को आप संदेश दे सकते हैं। और ये सब होने के लिए look out for a sign, यानी एंजल जो है, परियाँ जो हैं आपको साइन भेजती हैं। कहीं ना कहीं से आपके पास फेदर उड़ कर आ जाएगा या फिर कहीं से आपको दिन रात आपके आसपास फेदर दिखेंगे या सपने में भी आप फेदर देखेंगे, तो समझ जाइए कि परियाँ आपको कुछ ना कुछ ऐसा संदेश देना चाहती हैं, ऐसा मैसेज देना चाहती हैं जो आपको जानना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है गाइस। तो इस साइन को आप समझने की कोशिश करें, क्योंकि ये चीज़ जो है खुद परी बता रही है। Look for a sign, sign को समझो और उसी के अनुसार आप काम करने की कोशिश करोगे तो आपका बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। गेट मोर इन्फॉर्मेशन, परी आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाह रही हैं कि आपके लाइफ में आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। कुछ ऐसी वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज आपको देना चाह रही है, इंफॉर्मेशन देना चाह रही है गाइस। उसको आप दिल से महसूस करिए या आप दिल से ऐसे दिल से आप पूछे कि परी मेरे से क्या कहना चाह रही है, क्या इन्फॉर्मेशन देना चाह रही है, उसको आप सुनने की कोशिश करेंगे तो वो इन्फॉर्मेशन, वो आवश्यक संदेश आपको आपके कानों तक ज़रूर पहुंचेगा, आपके ड्रीम के थ्रू या आपके कानों के थ्रू या फिर आपके इंट्यूशन के थ्रू। ज़रूर से ज़रूर ऐसा आप करिए गाइस, क्योंकि ये खुद परी का वचन है। अनलाइकली आपके लाइफ में कुछ ऐसा होने वाला है गाइस जो आप कभी महसूस नहीं किए होंगे, या हो सकता है कोई मिरेकल हो, या हो सकता है कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता है, या मिरेकल भी हो सकता है आपके लाइफ में। जैसे आप कभी सोचे होंगे कि मेरे लाइफ में बहुत ढेर सारा अबंडेंस हो, धन हो, गाड़ी हो, बंगला हो, तो ये मिरेकल की तरह से आपके लाइफ में आएगा। अचानक आपको धन लाभ हो सकता है, गाड़ी बंगला मिल सकता है और आपको बहुत बहुत ज़्यादा लाभ मिल सकता है गाइस। लेकिन यहाँ पे ये भी आया है कि हो सकता है किसी किसी के लिए यहाँ पे आपको ट्रांसफॉर्मेशन की स्थिति गुजरनी पड़े, यानी आपको थोड़ा बहुत नुकसान हो या फिर आपके आर्थिक स्थिति डगमगा सकती है। ये किसी किसी के लिए हो सकता है, यानी लाभ और हानि दोनों की होने की संभावना है गाइस। यहाँ पे परी बोल रही है तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर मानें दोनों के लिए सचेत रहें, मिरिकल के लिए भी सचेत रहें और आपके लाइफ में कुछ ऐसा ख़राब भी हो सकता है, इसके लिए भी आप सावधान रहें, सचेत रहें। दोनों स्थितियों को झेलने के लिए आप तैयार रहें। In the near future, यानी कंफर्मेशन मिल गया कि परी बोल रही है कि आने वाले फ्यूचर में आपको मिरिकल भी हो सकता है, अच्छा भी हो सकता है और हानि भी हो सकती है। तो दोनों को कंपेयर करते हुए, बैलेंस को करते हुए आप अपने लाइफ को जीने की कोशिश करें, क्योंकि एंजल जो है बहुत ही पावरफुल होती हैं, परियां बहुत पावरफुल होती हैं और इनके मुख से जो निकलता है बहुत ही ज़्यादा सही और सच्ची बातें होती हैं गाइस। तो हो सकता है कि आपका लाइफ बहुत अच्छा हो जाए, बहुत बढ़िया हो जाए, ये सब बातें निकल कर आ रही।